हेलो दोस्तों नमस्कार कैसे हैं आप आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे मैं भी मस्त हूँ तो आज हम जा रहे हैं गाउं में कहीं जहां पे जो मेरी दादी सास है थी मतलब उनका माई का है तो चाचा जी लोग वहां रहते हैं तो आज हम जा रहे हैं वहां तो ये है आगे उपर जाके गंड्याल के पास बिटुली तो आज हम वहाँ जा रहे हैं और दिखाते हैं फिर वहाँ पे कौन कौन रहता है है तो अच्छा का थो यहां पर हम रोड़क और नीचे गाउं तो चाचा जी आ रहे हैं अब तर कि नोने बोल ने जाना है तो चाचा जी आ रहे हैं और हमने मम्मी को गाड़की तिक्की में बंद करके रखा है तो देखो क्या आता है अच्छा चपल पीछ नहीं डाल दाओ कुछ नहीं और चुचा पैटी है और मैं और ममी जा रहे हैं नीचे गाओं में थोड़ा सा नीचे हैं ज्यादा नहीं है तो हमने सोचे हम चलते हैं यह लोग पता नहीं कब तक आयेंगे तो इन्होंने बोला तुम जाओ की हम आएंगे अभी तब तक तुम मिल लो सबसे तो हम चलते हैं नीचे और नीचे मिलते हैं घर पे जो भी लोग होंगे उनसे तो पहुंच चुके हैं हम घर पे और यहां पे चाचाची लोगों का जो कुद्धा है उसको देखके हम बहुत डर रहे हैं चाची ने बोला कि वहीं पे रुखो औ तो ये बड़ा डर लग रहा था हमें और ये बतानी इनके इस्तेदार है कोई और ये हैं बुड़ी मतलब की एक जुदादी सास है उनकी भावी तो हो चुकी है रात और अब हमने जला लिया है बाहर में चूला तो हमने सोचा है आज की हम कुछ अलग ट्राइ करेंगे और ये बुड़ी साथ मैट के गप्पे मार रहे हैं जलते हम दो बारा से बाहर ये बन रहा है हमारा चिकन और इसी पतानी क्या ना चिकन ही डाल रहे है नवें बोल रहे हैं मैं और नाए तरीके से वनाओ आउने क्यासा बनते हैं देख ते रहे हैं और कैसा बनता है ये बुची देरी आमारे ये वर बड़ो किचंचा अमारे बुड़ी बैठी भारे इल्ला खड़ा चान न मत्थी बला खड़ा इल्ला खड़ा चान न हेल्लो दोस्तों हमने आलू चूले के अंदर अभी देखते हैं कितनी देर में पकेंगे और मसाले डालते हुए और बावर्ची मसाले मिक्स करते हुए और अब ये जाएगा अगारी मेर्ची मेर्टे हुए तरह करते हुए खड़ा हैँ जाएगपें अब येद वाल्याइग नाएगव बैटे हुए पाटे हुए जिएग खड़ा वाल्यागवाण अब येद आपके उन्यागवाण उन्यागण Sayaka करेल बोनी जिन में नेट एक प्रकार का चिकन ये बन चुका है एक प्रकार का है एक ये है और ये आलू हमारे आलू बामू और ये सस्ता जुगाड सस्ता टिकाओ शरी अनिचान अमा तब जाए क्यों सस्ता जुगाड तपन या तु आलू है यहां पर बना रहे हम आलू कबरता टाइप पर इसको चूर के फिर इसमें मिलाएंगे प्यास टमाटर जो भी होगा और थोड़ा सा हरी मिर्श थोड़ा नमक मूं में पानी आ रहा है सूच के ही तो बनाते हैं और खाते हैं हमें तो बहुत मजाने वाला है अगर आपको भी देख के बहुत अच्छा लग रहा है तो आप जरूर बनाईए और जरूर जरूर खाईए अब रोटी के साथ भी हम इसे खा सकते हैं जैसे एक हम बनाते हैं सूखी सबजी के टाइप में तो वैसे ही हम इसे बना सकते हैं और प्यास टमाटर डाल के या तो फिर भून के और फिर उसमें डाल सकते हैं तो कैसे भी आप खा सकते हैं तो हम जरूर बनाईएगा और जरूर खाईएगा हम तो खाने वाले हैं तो यह हो चुका है हमारे दूसरे टाइप पचकन तैयार अर दिर दिर बनाते रहेंगे खाते रहेंगे चलो दूसरे खेप कर दोता यार लेह जोड़ा उसरे नंदेना तैयार था थोरेंगे खाई नियांगे जोड़र को इंबा खाई जो भाता था रहाँ जोड़र एक जोड़र जोड़र के खाताई आपर केप इनको देखो अब खाना आना काके बाहर में लगाने में तो यह तो सोने वाले हैं यहीं पर पतानी ने ठंड लगे न लगे मैं तो जा रहे हूं अंदर सोने तो बुट नाइन दोस्तों बाई बाई मिलते हैं कल नए व्लॉग के साथ झाल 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 झा